गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम बेक टू यूटूब चैनल लर्निंग हरियाना, आज हमारा टोपिक है एक्सरसाइज 5.16, डैसिमल को डैसिमल से कैसे डिवाइट करती हैं, तो इसमें स्टुडेंट्स एक मॉस्ट रूल है सबसे पहले, जो हमारा डिवीजर होता है, डिवीजर को हम होल नंबर में कनवर्ट करते हैं, आप देखो यहां 1 के बाद पॉइंट है, अब इससे होल नंबर मॉनाने के लिए हमें 10 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा, अगर हम डिवीजर को 10 से मल्टिप्लाई करेंगे, तो डिवाइड को भी करना ही पड़ेग दोनों को सेम नंबर से मल्टिप्लाई करते हैं, 1.5 को आप 10 से मल्टिप्लाई करेंगे, 15 आजाएगा, 8.4 को 10 से मल्टिप्लाई करेंगे, 84 आजाएगा, अब 84 को हम 15 से डिवाइड करेंगे, 15 की टेबल 84 तक रीड करेंगे, तो 15 फाइजा, 75, 4 में इससे 5 माइनस नहीं हो स यहां point put करेंगे और यहां 0, अब इस 0 को हम नीचे ले आएंगे, 15 की table में 90 आता है, 6 जा पे 15, 6 जा 90, 90-90, 0, अब यहां देखो, 1 के बाद point है, तो point put कर देंगे, answer is 5.6, second question, 48.12, sorry, 48.12, divide 1.2, अब 1.2, यहां देखो, 1 के बाद point है, तो हम इसको 10 से multiply करेंगे, 1.2 multiply 10 is equal to 12, 48.12 multiply 10 is equal to 481.2, अब हम 481.2 को 12 से divide करेंगे, 12 की table में 48 आता है, 12 फोरजा 48, 48-48, 0, अब इस 1 को नीचे ले आओ, अब 12 की table में बन तो आता ही नहीं, 12, 0 जा, 0, 1-0, 1, 2 को नीचे ले आओ, 12 बन जा, 12 is equal to 0, अब यहां देखो, 1 के बाद point है, तो हम भी यहां 1 के बाद point put कर देंगे, 40.1, next question is 3 number, 3.609, divide 0.009, यहांकि अब देखो, इसमें div is 1, 2, 3 के बाद point है, यहांकि 1000 से multiply करना पड़ेगा, 0.009 को हम 1000 से multiply करेंगे, तो सिरफ 9 आ जाएगा, 3.609 को हम 1000 से multiply करेंगे, तो इसके भी point अट जाएगे, क्योंकि 3,0 यहां से 3,3609 आ जाएगा, अब हम 3,609 को 9 से divide करेंगे, 9 की टेबल में 36 आता है, 9,4 जा, 36, 36-36, 0, इस 0 को नीचे ले आएगे, 9,0 जा, 0, again 9 है, उसको नीचे ले आएगे, 9 बन जा, 9, 9-9, 0, point नहीं है, तो यहां भी point नहीं आएगा, answer is 401, now question 4, 54.6 divide 0.13, 4th question, 54.6 divide 0.13, अब 0.13 देखो, 2 के बाद डेसिमल है, तो इसको 100 से multiply करना परेगा, 0.13 multiply 100 is equal to 13, 54.6 multiply 100, अब देखो, इसको 10 से multiply करेंगे, तो 546 बन जाएगा, लेकिन आब 100 से कर रहे हैं, तो कितना बन जाएगा, यह, 5,460, 5,460 को 13 से divide कर लेंगे, 54, तक read करेंगे 13 की table, तो 13, 1 जा 13, 13 2 जा 26, 13 3 जा 39, 13 4 जा 52, 54 में से 52 को माइनस करेंगे, तो 2 आ जाएगा, 6 को नीचे ले आईए, 13 2 जा 26, 26 माइनस 26 जीरो, एक 0 रहती है, 13 0 जा 0, 0 माइनस 0, 0, answer is 420, Now, question number 5, 0.555 divide 0.6, 0.61 के बाद decimal है, तो हम इसको 10 से multiply करेंगे, 0.6, 0.6 को 10 से multiply करेंगे, तो 6 आ जाएगा, 0.555 को 10 से multiply करेंगे, तो क्या आ जाएगा, 5.55, अब 5.55 को हम 6 से divide करेंगे, 6, देखो 5 तो small as 6 से, अब 55 बन गए आईए, 55 को 6 से divide करेंगे, तो 6, 9 जा 54, 5-4, 1, 5-5, 6, 9 जा 54, अब देखो 5 तो whole नमबर दा गया नहीं था, पॉइंट आगे आना तो इस 9 के आगे पॉइंट पूट करेंगे, 0.9, 5-4, 1, 5-5, 0, अब इस 5 को नीचे लियाओ, 6, 2 जा 12, 6, 3, 13 जादा हो जाएगा, 5-2, 3, 1-1, 0, अब 3 रिमाइंडर आगे, रेकिन रिमाइंडर तो हमें रखना ही नहीं है, यहाँ 0 पूट करेंगे और इस 0 को नीचे ले आएँगे, 0, अब 6, 5 जा 30, आंसर इस 0.925, Now, question number 6, 4.51 डिवाइड 0.04, 0.04 अब 0.04 को हमें 100 से मल्टिप्लाई करना पढ़ेगा, 0.04 मल्टिप्लाई 100 is equal to 4 बन जाएगा, 4.51 मल्टिप्लाई 100, 451 बन जाएगा, 451 को 4 से दिवाइड करेंगे, 4 बन जा 4, 4-4, 0, 5, 4 बन जा 4, 5-4, 1, इस 1 को नीचे ले आएए, 4, 2 जा 8, 11-8, 3, अब 3 हमें रिमाइंडर रखना नहीं है, हम अब पॉइंट लगा के 0 पूट कर देंगे और इस 0 को हम नीचे ले आएएगे, 30, अब 4, 7 जा, 4, 8 जा, 32 हो जाएगा, 4, 7 जा, 28, 10-8, 2, 2-2, 0, एक 0 लगा लो यहाँ, 4 फाइजा, 20, अब देखो, 1, 2, 2 के बाद पॉइंट है, तो यहाँ भी 2 के बाद पॉइंट लगा देंगे, 112.75, इस एक्सेसाइज इस कम्प्लीट, नाव स्टोरी सम्स, नेक्स एक्सेसाइज करेंगे अभी आएग्सेसाइज 5.17, question फास्ट है, निसीज सूध डिस्टिबूटेट 4.8 किलोग्राम एपल्स, एक्वली अमोंग 8 चिल्रन, यनकी 8 चिल्रन में बाटना है, उसको 4.8 किलोग्राम एपल्स, उसके पास, इक्वली ब्राबर रूप से बाटना है, how many किलोग्राम डिड इच चाइल्ड गेट, एक बच्चे को कितने किलोग्राम मिलेगी, तो हम डिवाइड करेंगे 4.8 को 8 से, question 1, टोटल एपल्स कितनी है, 4.8 किलोग्राम, नम्बर ओफ चिल्डरन, 8, एक बच्चे को कितनी मिलेगी, इच चाइल्ड गेट, इच चाइल्ड गेट, एपल्स, 4.8 केजी, डिवाइड एट, 4.8 डिवाइड एट, अब एट की टेबल में 4.8 डिवाइड करना हमने, यहनकी 4 तो पहले ही small 8 से, पहले ही पॉइंट लग जाएगा, 8, 6, 4, 8. 0, कितने आजाएगी? 0.6 किलोगराम, यहनकी 1 किलोगराम से कम 600 ग्राम के लगबग मिल जाएगी एक बच्चे को, इच चाइल्ड गेट 0.6 किलोगराम, हम राइट करेंगे, इच चाइल्ड गेट 0.6 किलोगराम हैपल्स, कोश्चन नमबर 2, Now question number 2 शालीनी पेड रूपीज 144.25 for 5 नोटबुक्स 5 नोटबुक्स के लिए कितने पैसे पे की है शालीनी ने 144 रूपीज और 25 पैसे What was the cost of each नोटबुक? एक नोटबुक की कीमत आपको बतानी है तो हम क्या करेंगे 144.25 को 5 से डिवाइड कर देंगे तो स्टार्ट करते हैं शालीनी पेड रूपीज शालीनी पेड मनी रूपीज 144.25 नमबर ओफ नोटबुक्स नमबर ओफ नोटबुक्स है 5 एक नोटबुक की कीमत ना नी बतानी है आपको इच नोटबुक्स कितनी आएगी 144.25 डिवाइड 5 144.25 को 5 से डिवाइड करेंगे अब 5 तू जा 10 14 माइनस 10 4 एक 4 ओर है 44 बन गया 5 एट जा 40 44 में से 40 गए 4 अब इस 2 को ले आएए अब इस 2 को हम नीचे ले के आएंगे अगें 5 एट जा 40 42 माइनस 40 2 अब 5 को नीचे ले आएंगे 25 5 फाइजा 25 0 रिमाइनर अब 1 2 2 के बाद पॉइंट है 1 2 यहां भी 2 के बाद पॉइंट आ जाएगा 28.85 अंसर आ जाएगा cost of one notebook is cost of one notebook is rupees 28.85 Now question number 3 Vikrant covers a distance of 4.5 km in 5 rounds of park एक पार्क के 5 चक्कर लगाने में 4.5 km लगते हैं उसको तो एक चक्कर लगाने में कितना distance cover करेगा तो हम डिवाइड करेंगे इसमें भी हम लिखेंगे Vikrant covers distance in 5 rounds या total distance Question 3 total distance total distance total distance covered by Vikrant in 5 rounds is equal to 4.5 km 4.5 को 5 से दिवाइड करेंगे अब 4 देखो 4 तो 5 से स्मोल है तो स्टार्टिंग में याम पॉइंट आ जाएगा 5 9 से स्टार्टिंग पॉइंट नाइन किलोमेटर सोरी में या किलोग्राम की जगे किलोमेटर आए 0.9 किलोमेटर यान की वन राउंड में कितना distance कवर किया एकृर्बॉज विकृंथ कवर्बॉज विकृंथ 2 6Eն 0.9 kिलोमेटर दिण थिसे स्टार्टिंग 5 0.9 kिलोमेटर आएग 6 0.9 kिलोमेटर दिए침 вас आर्टिंग 2 winkृं लिग टिविकृंथ वीडियो लाइक आवर चैनल लर्निंग हर्याना लाइक शेर एंड सुस्क्राइब